आज हम k nearest neighbor classification के बारे में पढ़ेंगे, थोड़ी Theory देख के बाद में पाइथन में मॉडल बनाएंगे के एन एन का यूज़ करके, और एंड में आपके लिए एक्सरसाइज भी है। मान लो आप आयरिस फ्लावर डेटा सेट के क्लासिफिकेशन पे काम कर रहे हो। आयरिस फ्लावर में तीन टाइप के फ्लावर होते हैं, वर्सिकलर, सेटोसा और वर्जिनिका। और कौन सा फ्लावर किस टाइप का है वो उसकी सेपल जो होती है ना, उसकी जो, उसका जो लीफ होता है उसकी हाइट और विड्थ पर से डिसाइड होता है। जैसे ये मैंने वर्सिकलर, अ, फ्लावर की आपको इमेज दिखाई, लेकिन तीन टाइप के ये ऐसे फ्लावर है बेसिकली। और हमें इसका क्लासिफिकेशन करना है कि हमें फ्लावर की, अ, सेपल विड्थ और लेंथ दी गई है और हमें बताना है Machine Learning model build करके कि वो फ्लावर कौन सा है। अब अगर आप सेपल हाइट और विड्थ को ऐसे टू डायमेंशन में ऐसे प्लॉट करो और सारे जो डेटा पॉइंट है आपके ऐसे प्लॉट करो तो इस टाइप के कुछ क्लस्टर बनेंगे। येलो सैतीसा है, ग्रीन वर्सिकलर, ब्लू वर्जिनिका। अब एक नया डेटा पॉइंट आता है, जैसे मान लो ये नया डेटा पॉइंट है, ओके। आपने Machine Learning model build किया, आपको अब ये बताना है कि येलो डेटा पॉइंट कौन सा है। वेल, <laughs> वैसे तो इस ग्राफ को देख के आप बता सकते हो कि ये जो ब्लू है, बेसिकली ब्लू कौन सा था, वर्जिनिका। ये वर्जिनिका है क्योंकि ये देखा ये पॉइंट ये क्लस्टर के नज़दीक में है। लेकिन देखते हैं k nearest neighbor algorithm कैसे काम करता है। हमें के एन एन के अंदर सबसे पहले के हमें खुद से डिफाइन करना पड़ता है। जैसे मैं, मैंने यहाँ पे के डिफाइन किया लेट्स से थ्री, कोई ऐसी फिक्स वैल्यू नहीं होती, थोड़ा ट्रायल एरर करना पड़ता है। तो इसीलिए मैंने ट्रायल करने के लिए चलो मान लो मैंने बोला k is equal to three. इसका मतलब ये है कि आपको येलो जो पॉइंट है उसके सबसे नज़दीक के तीन पॉइंट ढूंढने हैं। सबसे नज़दीक के तीन पॉइंट ये है, करेक्ट। और उन पॉइंट्स में से जो मैक्सिमम पॉइंट जिस क्लास के है वही येलो पॉइंट का क्लास होगा। तो ये तीन पॉइंट वर्जिनिका है, तो हम बोलेंगे कि ये जो येलो पॉइंट है जिसको हम प्रेडिक्ट कर रहे हैं, जो नया फ्लावर है, वो भी वर्जिनिका ही है। अब मान लो कि के की वैल्यू मैंने टेन ले ली। ये ट्रायल एरर करके फिगर आउट करना पड़ता है दोस्तों, कुछ उसमें फिक्स फॉर्मूला नहीं होता है। यूजुअली लोग पांच वैल्यू ज़्यादा यूज़ करते हैं, लेकिन मान लो इस केस में मैंने टेन ली, तो आपको सबसे नज़दीक येलो पॉइंट के सबसे नज़दीक वाले दस पॉइंट इस ग्राफ में से ढूंढने हैं। और जब मैं नज़दीक बोल रहा हूँ, मैं, अ, यूक्लिडियन डिस्टेंस की बात कर रहा हूँ कि कितने, आप अगर ड्रॉ लाइन करो तो कौन सा पॉइंट नज़दीक है। तो ऑफ कोर्स ये सात पॉइंट और ये तीन पॉइंट नज़दीक हो गए, तो उसका काउंट किया तो ब्लू पॉइंट सात है, मतलब वो ज़्यादा है, तो ये पॉइंट हो जाएगा अपना वर्जिनिका।
मान लो मैंने के की वैल्यू ट्वेंटी कर दी तो होगा क्या, इसके ट्वेंटी सबसे नज़दीक वाले पॉइंट मेरे को लाना पड़ेगा। ओके, वर्जिनिका सेवन है, वर्सिकलर इलेवन, सेटोसा टू। तो यहाँ पे अब थोड़ा गलत हो जाएगा। यहाँ पे ये बोलेगा कि सबसे मैक्सिमम नंबर किसका है, वर्सिकलर, तो ये बोलेगा ये येलो पॉइंट है वो वर्सिकलर फ्लावर है, एक्चुअल में वो वर्जिनिका है। तो हमें ये ध्यान रखना है कि के की वैल्यू बहुत छोटी नहीं होनी चाहिए और बहुत बड़ी नहीं होनी चाहिए। अब छोटी बड़ी की डेफिनेशन सब्जेक्टिव है, आपके कितने डेटा पॉइंट है, आपको थोड़ा ट्रायल एरर करके फिगर आउट करना पड़ेगा। लेकिन मैंने आपको ये एक डिसएडवांटेज बताया कि के की वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है तो क्लासिफिकेशन गलत हो सकता है। अब चलो लिखते हैं पाइथन में कोड। ये बहुत ही सिंपल टेक्निक है, बेसिकली समरी के लिए बता देता हूँ कि आपको जो पॉइंट को प्रेडिक्ट करना है उसको आप उसके नज़दीक के के पॉइंट दे लेते हो और उसमें से जो सबसे ज़्यादा पॉइंट जिसके होते हैं वो क्लास में ये बिलोंग करता है। अब अगर इक्वल पॉइंट है जैसे पाँच ब्लू पाँच ग्रीन, तो उसमें कोई भी पॉइंट बाद में कोई भी क्लास ले सकते हो, you know randomly एक। यहाँ पे हमारे पास दो ही फीचर थे, सेपल विड्थ और सेपल हाइट, लेकिन एक्चुअली एक्चुअल प्रॉब्लम जब Machine Learning की सॉल्व करते हो तो एन नंबर ऑफ फीचर होते हैं और ये K N N N number of feature को सपोर्ट करता है। तो चलो python code लिखते हैं। Coding के लिए हम sklearn में से आयरिस डेटा सेट का यूज़ करेंगे। हमने पहले के भी कई ट्यूटोरियल में आयरिस डेटा सेट का यूज़ किया है। तो आप जुपिटर नोटबुक ओपन कर लीजिए यहाँ पे और उसमें से पांडास sklearn data set में से लोड आयरिस डेटा सेट आप इंपोर्ट कर लीजिए और वो जो डेटा सेट है वो यहाँ पे आ जाएगा। तो उसके अगर आप फीचर नेम्स देखेंगे तो चार फीचर है, petal width, petal length, sepal width, sepal length. Petal और सेपल बेसिकली दो जो फ्लावर की पंखुड़ियाँ होती है ना वो दो अलग अलग होती है और इनकी लेंथ और विड्थ के हिसाब से आप डिसाइड करते हो कि फ्लावर सेटोसा है, वर्सिकुलर है या वर्जिनिका है। तो डेटा सेट में जो टारगेट नेम्स है वो आपके जो क्लासेस है वो दिखाता है। मैंने अब उसको डेटा फ्रेम में लोड कर दिया है और डेटा फ्रेम कुछ ऐसे दिख रही है। Basically based on length, width, petal length, petal width आप डिसाइड करते हो कि ये कौन सा फ्लावर है। और जो टारगेट वेरिएबल है उसको मैंने जब डी एफ टारगेट ऐसा करते हो तो वो एक टारगेट नई कॉलम बना देता है डी एफ हेड में। बाय the way मैं कोड एक लाइन बाय लाइन इसलिए नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि आपने अगर मेरे पांडास के वीडियो देखे हैं, Machine Learning का आगे का ट्यूटोरियल देखा है, तो आपको ये सारे ऑपरेशन पता होने चाहिए। ये बहुत ही बेसिक है।
जब टारगेट जो है वो ज़ीरो वन टू वैल्यू होती है, ज़ीरो मतलब सेतोसा, वन मतलब वर्सिकलर, टू मतलब वर्जिनिका। तो अगर ज़ीरो ये यहाँ पे है तो इसका मतलब है ये है सेतोसा। तो जब आप टारगेट इक्वल टू वन करके करते हो तो देखो पचास से वैल्यूज चलती हो, चालू होता है। टारगेट टू करते हो तो सौ से चालू होती है। तो बेसिकली 150 एलिमेंट्स है इस डेटा फ्रेम में टोटल। अगर आप देखो ये डेटा फ्रेम है ना, यहाँ पे अगर डी एफ डॉट शेप करोगे 150 ट्रेनिंग डेटा पॉइंट्स है, पहले 50 है वो है सेतोसा, 50 से 100 जो रो है डेटा फ्रेम में वो है वर्सिकलर, और 101 से 150 है वर्जिनिका। तो हम क्या करेंगे, आ, पहले तो फ्लावर नेम करके एक नई कॉलम बना देते हैं। पांडास में अप्लाई फंक्शन का यूज़ करके आप वो क्रिएट कर सकते हो। और उसने ये सिंपल सिंपली क्या करता है कि अगर ज़ीरो है ना तो यहाँ पे सेतोसा ला देगा, अगर वन है तो वर्सी कलर, टू है तो वर्जिनिका एटसेट्रा। देखा 49 तक सेतोसा था, 50 तक वन आ गया, वन मतलब वर्सी कलर। तो हमने तीन डेटा फ्रेम यहाँ पे क्रिएट कर दी। ज़ीरो डेटा फ्रेम है जो फर्स्ट वाली, उसमें सारे सेतोसा फ्लावर है, और फर्स्ट में सारे वर्सी कलर है और सेकंड में सारे वर्जिनिका है। और बाद में मैं जो सेतोसा और वर्जी वर्सी कलर है डी एफ ज़ीरो और डी एफ वन, उसको अगर मैं स्कैटर प्लॉट में प्लॉट करूँगा तो आपको क्लियरली क्लस्टर दिखेंगे। देखो ऐसा दो क्लस्टर दिखते हैं। तो मतलब ये है कि अगर जो अलग-अलग फ्लावर के अलग-अलग क्लस्टर होते हैं, सेम वे मैंने पेटल विड्थ और पेटल लेंथ को भी ऐसे अलग-अलग क्लस्टर में यहाँ पे प्लॉट कर दिया है। तो यहाँ पे के एन एन यूज़ करना मेक सेंस करता है क्योंकि ऐसे क्लियर क्लस्टर बने हुए हैं। वैसे मैंने दो ही फीचर प्लॉट की है, एक्चुअल में चार फीचर है, चार डायमेंशन में ह्यूमन विजुअलाइजेशन नहीं कर सकता है, इसीलिए मैंने ऐसे दो प्लॉट यहाँ पे बनाए हैं। अब मैं जाके ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करूँगा। ट्रेन टेस्ट स्प्लिट काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है, हमारे पहले वाले भी ट्यूटोरियल्स में हमने देखा है कैसे इसको ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करना है, तो आपको पता होना चाहिए। तो बहुत सारे ये अभी तक का कोड मैंने एक बार एक एक करके लाइन इसलिए नहीं लिखी क्योंकि हमने पहले भी, हम पहले एस वी एम ट्यूटोरियल में ये सेम कोड लिख चुके हैं। अच्छा, अब हमें नया कोड लिखना है। तो अब हमारा ट्रेन और टेस्ट डेटा सेट रेडी है। ट्रेन डेटा सेट में 120 सैंपल है, टेस्ट डेटा सेट में 30 सैंपल है। तो अब हम अपना K N N classifier create करते हैं। तो आप गूगल करो sklearn K N N classifier, तो sklearn की एक हेल्प आ जाएगी। आप ऐसा करके K N N classifier create कर सकते हो।
तो मैं थोड़ा कॉपी पेस्ट करूँगा, यहाँ से इसको इंपोर्ट करूँगा और देखो यहाँ पे आपको नेबर्स, ये के वैल्यू है, मैंने तीन नेबर से चालू किया और मॉडल का नाम मैं बोलता हूँ K N N. Control enter करो, एग्जीक्यूट हो जाएगा। उसके बाद में आप के एन एन जो है मॉडल, उसको फिट मेथड जो है वो कॉल कर सकते हो। तो K N N dot fit X train और वाई ट्रेन। अब जो नेबर्स है यहाँ पे हमने तीन स्पेसिफाई किए हैं, ये थोड़ा ट्रायल एरर से हमें फिगर आउट करना पड़ेगा कि कैसे करना है। तो मैं ना ये मॉडल मेरा के एन एन फिट बोलते हैं तो ट्रेन हो गया। अब मैं उसका स्कोर फाइंड करूँगा। स्कोर फाइंड करने से बेसिकली वो एक्स टेस्ट और वाई टेस्ट को कंपेयर करेगा। एक्स टेस्ट पे वो प्रेडिक्शन करेगा, उससे उसको वाई प्रेडिक्टेड मिलेगा, वाई प्रेडिक्टेड को वाई टेस्ट के साथ कंपेयर करके स्कोर देगा कि भैया एक्यूरेसी कितनी है। अरे वाह, यहाँ तो बहुत ही अच्छी एक्यूरेसी आ रही है, मतलब ये हंड्रेड परसेंट सही प्रेडिक्शन कर रहा है। अलग अलग नेबर्स की वैल्यू हम ट्राई करते हैं। देखो टेन ट्राई की तो पॉइंट नाइन्टी सिक्स आ गया, मेरे को लगता है तीन बरोबर है। ओके, पाँच ट्राई करते हैं। एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी आ रही है दोस्तों, लेकिन मैं अलग अलग आपको दिखा रहा हूँ कि अलग अलग एन की वैल्यू ट्राई करके आप कर सकते हो। वैसे तीन होनी चाहिए, लेकिन मैं कंफ्यूजन मैट्रिक्स वगैरह प्लॉट करने के लिए थोड़ी एक्यूरेसी मैं कम ले रहा हूँ और मैं आपको दिखाऊंगा कि कंफ्यूजन मैट्रिक्स कैसे प्लॉट होता है। ठीक है, तो आपने देखा तीन लाइन का कोड है, दो लाइन, दो तीन लाइन का कोड है, बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है। के एन एन काफ़ी ईजी एल्गोरिदम है। मैं अब कंफ्यूजन मैट्रिक्स प्लॉट करता हूँ। कंफ्यूजन मैट्रिक्स अगेन पहले के वीडियो में हमने प्लॉट किया है, उसके लिए आपको कंफ्यूजन मैट्रिक्स ऐसे इंपोर्ट करना पड़ता है और जो वाई प्रेडिक्टेड है वो K N N dot predict X test. ठीक है, तो आप वाई प्रेडिक्टेड लाए और वाई प्रेडिक्टेड और वाई ट्रूथ है, तो सबसे पहले वाई ट्रूथ क्या है, वाई टेस्ट अपना वाई ट्रू है, राइट, और वाई प्रेडिक्टेड को ऐसे करोगे तो आपको आउटपुट में कंफ्यूजन मैट्रिक्स मिल जाएगा। अब कंफ्यूजन मैट्रिक्स ये तो आ गया, लेकिन उसको बेटर वे में विजुलाइज करना है तो आप सीबॉर्न लाइब्रेरी का यूज़ करके कुछ ऐसे विजुलाइज कर सकते हो। ये भी कोड हमने पहले के ट्यूटोरियल में देखा है तो मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा।
इसका मतलब ये होता है कि जो डायगोनल यहाँ पे आपको वैल्यू दिख रही है वो सारी सही है, लेकिन बाकी के बॉक्स में जो वैल्यू लिख रही है वो एरर है। जैसे एक बार ये एक है ना, इसका मतलब यह है कि एक बार ऐसा हुआ कि ट्रुथ था वन, ट्रुथ था वन मतलब वन का मतलब है, देखो ज़ीरो वन टू, वन मतलब वर्सी कलर। तो एक बार फ्लावर था वर्सी कलर, लेकिन हमने उसको बोला वर्जिनिका, मतलब टू। ग्यारह बार फ्लावर था सेतोसा और हमने बोला भी इसको सेतोसा। तो आप ऐसे कुछ कंफ्यूजन मैट्रिक्स को रीड कर सकते हो। sklearn में क्लासिफिकेशन रिपोर्ट भी आता है, तो मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ क्विकली। तो मैट्रिक्स में से आप क्लासिफिकेशन रिपोर्ट कर सकते हो ऐसे, और क्लासिफिकेशन रिपोर्ट में अगेन आपका वाई ट्रूथ क्या है, तो वाई टेस्ट आपका वाई ट्रूथ है और वाई प्रेडिक्टेड यहाँ पे है, वो आप प्रिंट कर सकते हो। ये थोड़ा फॉर्मेटिंग अच्छा नहीं हो रहा है तो आप अगर प्रिंट लिखोगे तो अच्छा फॉर्मेट करेगा। इसमें आप precision, recall, F one score सारे अलग अलग क्लासेस के देख सकते हो। मैंने इन सब टॉपिक पे भी अलग वीडियोस बनाया है, आप वो देख लीजिए तो आपको पता चल जाएगा। तो दोस्तों इतना ही था। के एन एन अगेन बहुत ही सिंपल क्लासीफायर है, उसको समझना, उसको कोड करना काफ़ी ईजी है, दो तीन लाइन का ही कोड होता है। अब आता है टाइम एक्सरसाइज का। मेरे कोई भी वीडियो में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों होती है एक्सरसाइज। Coding करना मतलब स्विमिंग सीखने जैसा है, अगर आप वीडियो सिर्फ वॉच करोगे तो नहीं पता चलेगा, आपको एक्सरसाइज करनी है। एक्सरसाइज के लिए मैंने गिटहब में अपनी लिंक दी हुई है, यहाँ पे एक्सरसाइज डॉट एम डी में मैंने एक्सरसाइज का डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है। आपको sklearn डेटा सेट से डिजिट डेटा सेट को इंपोर्ट करके उसके डिजिट्स को के एन एन का यूज़ करके क्लासीफाई करना है। आपको के की अलग अलग वैल्यू ट्राई करके मुझे बताना है कि कौन सी वैल्यू अच्छा परफॉर्म कर रही है, और आप मैन्युअली के की वैल्यू ट्राई कर सकते हो या तो फिर ग्रिड सर्च सीवी या तो फिर you know K fold cross validation का यूज़ करके मुझे बता सकते हो कि के की कौन सी वैल्यू सबसे ज़्यादा स्कोर देती है। और यूजुअली कंफ्यूजन मैट्रिक्स और क्लासिफिकेशन रिपोर्ट भी आपको प्लॉट करना है, जैसे मैंने इस ट्यूटोरियल में किया था। ये एक्सरसाइज भी इजी है, आप कर सकते हो, आप प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिए। और सॉल्यूशन लिंक पे तभी क्लिक कीजिए जब आपने खुद ट्राई किया हो। अगर खुद ट्राई किए बिना आपने अगर सॉल्यूशन लिंक क्लिक की ना, तो आपके कंप्यूटर में कोरोना वायरस आ जाएगा और आपका कंप्यूटर है ना उसको फीवर हो जाएगा। तो आप इस बात का ज़रूर से ध्यान रखिए। अगर कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट में पोस्ट कीजिए।